जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Abhishek education point two में। दोस्तों आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं कि class 12th वाले 2024 में अपना तैयारी कैसे करें। यदि आप सोच रहे हैं कि मैं 2024 में अपना एक बेहतर रिजल्ट लेकर आऊं तो यह वीडियो सिर्फ आपके लिए, क्योंकि मैं उन्हीं चीज़ को बताऊंगा जो आप जानना चाहते हैं कि एक रिजल्ट कैसे बेहतर बनाते हैं। जैसे हम लोग सिर्फ पढ़ने पर फोकस करते हैं, लेकिन हम लोग ये नहीं सोचते हैं कि हम लोग कैसे तैयारी करें कि रिजल्ट बेहतर हो। देखिए, आप एक रेस में पढ़ेंगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं, लेकिन उसका कुछ शेड्यूल बनाकर पढ़ेंगे तो आपको रिजल्ट बेहतर मिलेगा। तो उन्हीं चीज़ को समझाने वाला हूँ, किसके मदद से, सेवन टिप्स के मदद से, या कह सकते हैं स्ट्रेटजी के मदद से आपको समझाने वाला हूँ। वीडियो बहुत ही बेहतर होने वाला है, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो देखिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। class 12th वाले स्टूडेंट्स 2024 में कैसे तैयारी करें कि उनका रिजल्ट क्या हो, बेहतर हो। क्या फोकस करना है रिजल्ट पर। हम लोग का मुद्दा क्या है, रिजल्ट पर, क्योंकि हमारा रिजल्ट ही सब कुछ है, हमारा स्टेटस ही सब कुछ है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला टिप्स है, सबसे पहला टिप्स है, पहले बात की जाए सब्जेक्ट की, तो आपकी सब्जेक्ट कितनी होती है, पांच सब्जेक्ट होती है। मैथ लिए हैं, यदि मैथ नहीं लिए हैं तो उसके स्थान पर बायो। दो स्ट्रीम वाले के लिए बता रहा हूँ, दो स्ट्रीम वाले के लिए बता रहा हूँ। देखिए पहला हिंदी होता है, यस। इंग्लिश होता है, यस। फिजिक्स होता है, हाँ। केमिस्ट्री होता है, हाँ। मैथ होता है। यदि मैथ नहीं लिए हैं तो उसके स्थान पर क्या होता है, बायो होता है। यानी टोटल कितने सब्जेक्ट हुए आपके दोस्त, टोटल कितने सब्जेक्ट हुए, पांच सब्जेक्ट हुए। टोटल कितने सब्जेक्ट हुए, पांच। मैथ नहीं लिए हैं तो उसके स्थान पर क्या ले, लिए होंगे, बायो लिए होंगे। तो इसी चीज़ को आज, आज हम लोग बताने वाला हूँ। तो देखिए पहला टिप्स है सब्जेक्ट्स। सब्जेक्ट की संख्या कितनी होगी, सब्जेक्ट की संख्या कितनी होगी, पाँच होगी। और सब्जेक्ट की संख्या जितनी होगी उतनी ही कॉपी बनाना है। देखिए पहला टिप्स आपको शेयर कर रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा। हम लोग क्या करते हैं कि एक ही कॉपी पर हर एक सब्जेक्ट को लिख देते हैं और बाद में ढूंढने लगते हैं। यदि कोई टीचर कहता है कि कल कहाँ तक पढ़ाए थे, तो आप लोग पूरा इधर से उधर पाना पलट कर देखने लगते हैं और नहीं मिलता है। मैं क्या कर, मैं क्या बता रहा हूँ कि हर एक, हर एक सब्जेक्ट के लिए क्या बनाना है, अलग कॉपी बनाना है। इससे क्या होगा, इससे क्या होगा कि आपको हेडिंग से हेडिंग याद रहेगा, हेडिंग याद रहेगा, हर एक लाइन याद रहेगा, हर एक लाइन याद रहेगा और अंडरस्टैंड कर पाओगे बातों को, अंडरस्टैंड कर पाओगे बातों को। क्या रहेगा हर एक सब्जेक्ट का। यदि देखिए हिंदी, हिंदी पढ़ रहे हैं ना, हिंदी कोचिंग में पढ़ाया जा रहा है या स्कूल में, तो हर एक सब्जेक्ट का मैंने क्या बोला, अलग कॉपी। देखिए हिंदी बना रहे हैं तो उसमें सिर्फ हिंदी लिखिए, क्योंकि जब आपको हिंदी पढ़ना होगा तो आप सिर्फ हिंदी का कॉपी उठाएंगे और पढ़ने लगेंगे। और देखिए क्या करना है कि सब्जेक्ट के हिसाब से कॉपी बनाना है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो हम लोग गलतियां करते हैं कि एक ही कॉपी पर 500 सब्जेक्ट लिख देते हैं और यदि कुछ पूछा जाए या याद करना हो, कल बोलेंगे टीचर कि कल ये याद करके आना, जो पिछला पढ़ाए हैं याद करके आना, तो आप इधर से उधर खोजोगे ढूंढोगे नहीं मिलेगा, परेशान होगे। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हर एक सब्जेक्ट के लिए अलग कॉपी बनाना है। अब देखिए क्या करना है कि मान लीजिए मान लीजिए आप पढ़ रहे हैं कुछ, मान लीजिए फिजिक्स, मान लीजिए हिंदी कुछ पढ़ रहे हैं। अब देखिए वर्णमाला, मान लीजिए वर्णमाला पढ़ रहे हैं, अब एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, वर्णमाला पढ़ रहे हैं तो देखिए पृष्ठ संख्या यदि एक से दस तक वर्णमाला लिखे हैं तो पहले पेज पर आपको क्या करना है, लिख देना है। पहले पेज पर लिख देना है कि वन टू टेन यानी क्या है, वर्णमाला है। ऐसे हेडिंग डालना है और लिख देना है। पहले पृष्ठ पर जब स्टार्ट होती है कॉपी, पहले पेज पर लिख देना है वर्णमाला वन टू टेन। इससे क्या होगा कि जब आप पढ़ने बैठोगे ना तो आपको याद रहेगा कि वर्णमाला कहाँ है, एक से दस पेज के बीच में वर्णमाला लिखा गया है। इसके आगे दूसरा हो गया, मान लीजिए समास पढ़ रहे हैं, समास पढ़ रहे हैं तो लिख दीजिएगा इलेवन टू फिफ्टीन। यानी जब ऐसे लिखेंगे ना तो आपको क्या होगा, आपको याद रहेगा कि हाँ मैं इसके अंदर इस इस बातों को लिखा हूँ। तो देखिए आपको क्या करना है, फोकस कहाँ करना है कि जितना सब्जेक्ट है उतना ही कॉपी बनाना है। अब देखिए दूसरा एग्जाम्पल की बात करते हैं, दूसरे टिप्स की बात करते हैं, दूसरे स्ट्रेटजी की बात करते हैं। तो दूसरा स्ट्रेटजी है सब्जेक्ट को रिलेट कर कर पढ़ना है। हम लोग क्या करते हैं कि कभी फिजिक्स जब मन किया, इंग्लिश को जब मन किया, केमिस्ट्री पढ़ने लगते हैं। ऐसा नहीं पढ़ते हैं, क्योंकि देखिए यदि एक एग्जांपल दूं, यदि आपको ब्लैक शर्ट दिया जाए और रेड पैंट दिया जाए तो आप नहीं पहनोगे, पहनोगे नहीं पहनोगे। आप सोचोगे कि ब्लैक ब्लैक शर्ट है तो वाइट पैंट अच्छा रहेगा, वाइट शर्ट है तो ब्लैक पैंट अच्छा रहेगा, क्योंकि मैचिंग करना चाहिए, क्योंकि मैचिंग करना चाहिए। यदि आपको कहा जाए कि ब्लू शर्ट पहन लीजिए और ब्लैक पैंट पहन लीजिए तो पहनेंगे नहीं पहनेंगे, क्योंकि अच्छा ही नहीं लगेगा। उसी तरह उसी तरह उसी तरह इसको भी इसको भी पढ़िए, ऐसा पढ़िए कि आपको पढ़ते वक्त अच्छा लगे। तो देखिए क्या करना है, रिलेट करके पढ़ना है। जैसे आपको कहूँ कि रेड रेड शर्ट पहन लीजिए और ब्लैक पैंट पहन लीजिए तो अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि वो रिलेट नहीं है, मैचिंग नहीं कर रहा है। उसी तरह सब्जेक्ट को जब तक मैचिंग करके नहीं पढ़ेंगे तब तक इसमें भी आनंद नहीं आएगा। तो देखिए क्या करना है, फिजिक्स और केमिस्ट्री को एक बार में पढ़ना है, क्योंकि ये अंडरस्टैंडिंग वाला अंडरस्टैंडिंग वाला सब्जेक्ट है। इसमें समझना पड़ता है, इसमें काफ़ी देर लगती है चीज़ों को समझने में। जैसे फिजिक्स का न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल करेंगे ना तो इसमें समय लगेगा, केमिस्ट्री का परिभाषा या कुछ सिद्धांत पढ़ेंगे ना तो उसमें उसमें क्या कर लेगा, समय लगेगा, इसमें समझना पड़ेगा बातों को। यानी फिजिक्स और केमिस्ट्री को क्या करना है, एक साथ पढ़ना है। ये दोनों अंडरस्टैंडिंग वाला सब्जेक्ट है और जब ज़्यादा आपको माइंड क्लियर रहता है, आपका ज़्यादा ध्यान अट्रैक्टिव रहता है, उस समय सब्जेक्ट को पढ़ना है। दूसरे स्ट्रेटजी को बता रहा हूँ आपको, बहुत दे दे ध्यान से सुनिएगा, क्या करना है, रिलेट कर कर पढ़ना है सब्जेक्ट को। देखिए फिजिक्स और केमिस्ट्री को एक बार पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि ये अंडरस्टैंडिंग वाली सब्जेक्ट है, उसमें ज़्यादा समझ की ज़रूरी होती है। तो क्या करना है आपको, इसमें ज़्यादा कंसंट्रेट की ज़रूरत होती है, ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत होती है। तो फिजिक्स और केमिस्ट्री को एक साथ पढ़ना है। पूछेंगे क्यों पढ़ें एक साथ, क्योंकि ये दोनों अंडरस्टैंडिंग वाली सब्जेक्ट है और जब आप ज़्यादा आपका माइंड क्लियर रहता है तब इसको पढ़ना है, क्योंकि ये समझने वाली चीज़ है और ज़्यादा माइंड क्लियर रहेगा तो अच्छे से ये बातें समझ में आएगी। अब देखिए हिंदी इंग्लिश को एक साथ पढ़ना है, हिंदी और इंग्लिश को क्या करना है, एक साथ पढ़ना है। हिंदी इंग्लिश को एक साथ पढ़ना है, क्योंकि हिंदी तो आप थोड़ा बहुत जानते भी होंगे, इंग्लिश जानते भी होंगे, एक घंटे में पढ़ लेंगे, थोड़ा थोड़ा याद हो जाएगा। अब क्या करना है, अब बायो से है कि मैथ से है, बायो से है या मैथ से है, आपको इसमें क्या करना है, एक घंटे पढ़ना है, क्योंकि पूरी फोकस के साथ, क्योंकि ये तो दोनों सेम रहता है, फिजिक्स केमिस्ट्री हिंदी इंग्लिश ये तो चारों सेम रहता है, लेकिन बदलता कौन विषय है, मैथ या बायो। तो आपको क्या करना है, आपको करना है बायो एक घंटा पढ़िए या मैथ एक घंटा पढ़िए, एकदम फोकस के साथ। देखिए मैथ करने में मज़ा आता है, जिसको नहीं आता है उसको और मज़ा आता है, क्योंकि वो मैथ नहीं लेता है। अब देखिए क्या करना है, मैथ की जगह पर यदि बायो लिए हैं तो इसको एक एक घंटे एकदम एनर्जी के साथ पढ़ना है, एक घंटे एनर्जी के साथ पढ़ना है। मैथ लिए हैं तो मैथ देखते हैं कितने लोग तेज होते हैं मैथ में, बिना उस उसको गाना भी बजा दिया जाए तो वो सॉल्व कर देता है, उसका ध्यान एकदम रहता है। तो क्या करना है, मैथ को एक घंटा पढ़ना है। ये अलग है, ये अलग सब्जेक्ट है, जैसे मैथ लिए हैं या बायो लिए हैं तो देखिए मैथ या बायो अलग अलग होता है। तो देखिए मैथ एक घंटा पढ़िए या बायो लिए हैं, बायो लिए हैं तो उसको एक घंटा आराम से पढ़िए, और मैथ लिए हैं तो एक घंटा आराम से पढ़िए, इसको अलग कर कर पढ़िए एक घंटे के लिए। तो सबसे पहले दो घंटे आपको क्या पढ़ना है, फिजिक्स और केमिस्ट्री। एक घंटे में क्या पढ़ना है, हिंदी और इंग्लिश, और एक घंटे पूरे में क्या पढ़ना है आपको, बायो लिए हैं तो बायो पढ़ना है और मैथ लिए हैं तो मैथ पढ़ना है। चलते हैं अब तीसरे स्ट्रेटजी की ओर, चलते हैं अब तीसरे स्ट्रेटजी की ओर। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा थोड़ा अपने दोस्तों के साथ। कैसे पढ़ना है अब मैं बताने जा रहा हूँ आपको कैसे पढ़ना है और क्या पढ़ना है। सबसे दिक्कत ये होती है सर कैसे पढ़ने की पूरा याद हो जाए, मेरे माइंड में पूरा याद हो जाए, मैं एग्जाम में टॉप कर दूँ। तो देखिए कैसे पढ़ना है और क्या पढ़ूँ सर कि एकदम याद हो जाए। तो आपको कुछ नहीं पढ़ना है, मैं बता रहा हूँ कि आपको बुक्स पढ़ना है। आपकी जो बुक्स लग रही है, मैं तो कहता हूँ कि सबसे ज़्यादा यदि सोचने समझने की पावर ज़्यादा है ना, सोचने की स्किल ज़्यादा है ना, तब क्या करिए एन सी ई आर टी बुक्स को पढ़ दीजिए, क्योंकि एन सी ई आर टी बुक्स को पूरा पढ़िए और जो क्वेश्चन आंसर है यदि उसको लगा देना तो बोर्ड एग्जाम में एकदम टॉप लेकर आओगे, क्योंकि वो बेसिक चीज़ होती है आपको जानने के लिए। तो क्या करना है आपको, बुक्स को पढ़ना है। क्या करना है, बुक्स को पढ़ना है। उसके अलावा जो कोचिंग में या स्कूल में पढ़ाया जा रहा है उसको पढ़ना है। हम लोग क्या करते हैं कि चलो यहाँ से पढ़ते हैं, उस, उस प्रकाशन वाली किताब से पढ़ते हैं, उस बुक से पढ़-, उस बुक से पढ़ते हैं। ऐसे करते करते माइंड एकदम कंफ्यूज होता है, यार उसमें ये बता रहा है, इसमें ये बता रहा है, कोचिंग वाले ये बता रहे हैं, स्कूल वाले ये बता रहे हैं। तो आपको क्या करना है, जो कोचिंग में पढ़ाया जा रहा है, ऐसा नहीं है कोई ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा कि जो कोचिंग नहीं जाता होगा बारह में, सब कोई जाता है और जाना भी चाहिए क्योंकि यह टॉप एग्जाम है। ये टेंथ की बातें नहीं रही है, ट्वेल्थ की बातें है और twelfth is the top exam. देखिए क्या करते हैं, पहले कोचिंग वाली जो कोचिंग में पढ़ाया जा रहा है उसको पढ़ना है और घर आकर बुक्स को पढ़ना है। देखिए पहले बुक्स को पढ़िए या कोचिंग वाला पढ़ाया जा रहा है उसको पढ़िए। पहले बुक्स को पढ़ पढ़ कर जाएंगे, पहले बुक्स को घर से पढ़ कर जाएंगे तो कोचिंग में जो बताया जाएगा वो याद रहेगा कि हाँ ये सही बता रहे हैं, बुक्स में से पढ़ कर गए हैं तो सर यही बता रहे हैं। यदि कोचिंग में से पढ़ कर आएंगे, यदि बुक्स पढ़ेंगे तो भी समझ में आएगा। आप कोचिंग में पढ़े रहेंगे तो बुक्स में पढ़ेंगे तो फटाफट याद रहेगा, हाँ हाँ ये सर जी बताएँ, ये बताएं, ये बताएं। तो पहले घर से बुक्स पढ़ कर जाइए या कोचिंग से जाइए तो बुक्स पढ़िए, दोनों सेम चीज़ होगी, आपको बात उतना ही अच्छे से समझ में आएगी। तो देखिए कैसे पढ़ना है आपको, तो दो ही तरीके से पढ़ना है, पहला बुक्स को पढ़ना है और दूसरा कोचिंग में जो पढ़ाया जा रहा है उसको पढ़ना है। अब चलते हैं अगले स्टेज की ओर, अब चलते हैं अगले स्टेज की ओर। देखिए चौथा चीज़ है, हर सब्जेक्ट को सौ परसेंट देना है। मैं कहा ना कि हर एक सब्जेक्ट को सौ परसेंट देना है। आप लोग कहेंगे कि मुझे हिंदी आती है, मैं सौ परसेंट उसको नहीं दूंगा, मुझे मैं इंग्लिश में बहुत तेज़ हूँ, मैं उसको सौ परसेंट नहीं दूंगा। दोस्तों जब इतना गलती कर देते हो आप लोग तो मार्क्स कम आ जाते हैं। आप हर एक सब्जेक्ट को सौ परसेंट नहीं देते हो, हर एक सब्जेक्ट को सौ परसेंट देना है, क्योंकि हर एक सब्जेक्ट सौ नंबर का, हर एक सब्जेक्ट क्या होता है सौ नंबर का। टोटल सब्जेक्ट पाँच तो पूरा नंबर पाँच सौ रहता है, बारह में रहता है कि नहीं। तो देखिए हर एक सब्जेक्ट को सौ परसेंट देना है, क्योंकि हर एक सब्जेक्ट से आपको सौ नंबर मिलता है, हर एक सब्जेक्ट से आपको सौ नंबर मिलता है। यानी हिंदी भी सौ नंबर का रहेगा पेपर में, इंग्लिश भी सौ नंबर का, फिजिक्स भी सौ नंबर का, केमिस्ट्री भी सौ नंबर का, मैथ से मैथ भी सौ नंबर का, या बायो लिए तो बायो भी सौ नंबर का। तो देखिए जब क्वेश्चन सौ नंबर का, जब आपको क्वेश्चन सौ नंबर दे रहा है, एग्जाम से आप सौ नंबर ले रहे हैं, और जब तक आप सौ परसेंट नहीं देंगे तो सौ नंबर कैसे लाएंगे। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि जब तक किसी भी सब्जेक्ट को, जब हिंदी आपको सौ नंबर दे रहा है, इंग्लिश आपको सौ नंबर दे रहा है, तो तब तक आप उस पर सौ परसेंट मेहनत नहीं करेंगे तो आपको नंबर कैसा मिलेगा सौ परसेंट। तो वही करना है, क्या करना है, हर एक सब्जेक्ट को सौ परसेंट देना है। ये नहीं कि इसको दो मिनट में पढ़ को ख़त्म कर दो, नहीं, हर एक सब्जेक्ट को सौ परसेंट देना है, क्योंकि बारह में रिजल्ट बेहतर बनाना है। अब देखिए अगली बात की जाए, शॉर्ट नोट्स बनाना है, शॉर्ट नोट्स बनाना है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। इससे बनाइएगा, कोचिंग में जो पढ़िएगा उसको बना लीजिएगा नोट्स, उसको मैं तो मैं, मैं कहा हूँ कि अलग अलग कॉपी पे बनाना है, एक एक प्रकार से वो नोट्स की तरह तैयार हो जाएगा। और घर से जो पढ़ेंगे बुक्स में से जो नॉलेज मिलेगा उसको भी एक नोट्स की तरह बनाना है। अब इसका फ़ायदा क्या होगा, शॉर्ट नोट्स बनाने का फ़ायदा क्या होगा, कहीं एग्जाम देने जा रहे हैं, क्योंकि ग्यारह और बारह चीज़ की बड़ी हर एक जगह पूछता है, हर एक कंपटीशन में ग्यारह और बारह की चीज़ों को पूछता है। तो क्या करना है, शॉर्ट नोट्स बनाए, नोट्स बनाए रहेंगे, नोट्स बनाए रहेंगे तो क्या होगा कि आप पेपर पढ़ने, पेपर देने जाएंगे तो उससे पहले आपको रिवीजन भी कर सकते हैं। एक महीने रहेगा तो आराम से रिवीजन करते, कर सकते हैं और आपका नोट्स आपको बहुत ही बेहतर तरीके से समझ में आ सकता है। तो देखिए एग्जाम कहीं देने जाएंगे, कॉम्पिटेटिव एग्जाम देने जाएंगे तो वहाँ पूछेगा, और एग्जाम देने जाएंगे बारह class 12th का तो वहाँ पूछेगा। तो देखिए बोर्ड्स के एग्जाम में बहुत ही मायने रहता है नोट्स का कि आप कैसा नोट्स बनाए हैं। और छठवीं चीज़ की बात की जाए तो साप्ताहिक रिवीजन करना है। ये 10 नहीं है, 8 नहीं है, 7 नहीं है, पढ़ कर छोड़ दिए, कल याद कर लेंगे परसों नहीं है, 12 की चीज़ है, बहुत ही कॉम्प्ली-, कॉम्प्लिकेटेड चीज़ होती है, इसको बार बार याद करना पड़ता है क्योंकि चीज़ें ज़्यादा अंडरस्टैंड नहीं हो पाती है, इसमें ज़्यादा अपवाद रहता है। तो देखिए क्या करना है, साप्ताहिक रिवीजन करना है, मंथली रिवीजन नहीं करना है। ये देखिए यदि आप सोचिए कि मैं महीने में एक बार रिवीजन कर रहा हूँ और हफ्ते में 4 बार रिवीजन हो रहा है तो बात कैसे क्लियर होगी। महीना एक ही है, तीसरी दिन है, लेकिन एक हफ्ते, हफ्ते में एक बार यदि रिवीजन करोगे तो महीने में कितने बार हो जाएगा, 4 बार हो जाएगा। तो 4 बार रिवीजन करो तो अब बेहतर रहेगा कि एक बार करोगे तब बेहतर रहेगा। तो देखिए क्या करना है आपको, क्या करना है, साप्ताहिक रिवीजन करना है। अब लास्ट भी चीज़ बता रहा हूँ, लास्ट भी स्ट्रेटजी को बता रहा हूँ, क्या करना है आपको, क्या करना है, अंडरस्टैंडिंग पावर को जागरूक करना है। क्या करना है, अंडरस्टैंडिंग पावर को जागरूक करना है। देखिए 12 चीज़ क्या होती है, अंडरस्टैंडिंग वाली सब्जेक्ट है। 12 की क्लास क्या है, अंडरस्टैंडिंग वाली क्लास है। इसमें क्या करते हैं, ये कहता है कि बातों को समझिए, अब पढ़ना है आप पढ़ लिए, पढ़ना है जितना आप पढ़ लिए, अब इसमें बातों को समझिए, जितना बातों को समझेंगे, जितना बातों को समझेंगे उतना ही अच्छे से चीज़ों को समझेंगे, उतना ही अच्छे से चीज़ों को समझेंगे। तो क्या करिएगा, इसमें थोड़ा थोड़ा वीडियो देख लीजिएगा कि अंडर अंडरस्टैंडिंग पावर को कैसे ग्रो करें, इस पर वीडियो देख लीजिएगा। अंडरस्टैंडिंग पावर को जागरूक करना है, एकदम टॉप करना है आपको 12 में, एकदम टॉप करना है, एकदम रिजल्ट बेहतर लेकर आना है। तो क्या करना है, इसमें अंडरस्टैंडिंग पावर को क्या करना है, जागरूक करना है, यानी समझने की, समझने की ललक होनी चाहिए। हाँ मैं इसे समझूंगा, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है लेकिन समझूंगा। क्यों समझूंगा? क्योंकि आपको अपना रिजल्ट बेहतर बनाना है। तो देखिए अब टोटल टाइम की बात की जाए, यदि टोटल टाइम की बात की जाए कि कितने घंटे पढ़ना है, तो मैं आपसे ये नहीं कहूँगा कि 12 घंटे पढ़िए, 6 घंटे पढ़िए, 8 घंटे, जी बिल्कुल नहीं, आपको इतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि 12 उतना टफ भी नहीं है। देखिए 4 घंटे आपको पढ़ना है, सिर्फ 4 घंटे। आप कहेंगे कि 4 घंटे में हो जाएगा, एकदम हो जाएगा जी, क्यों नहीं होगा। 4 घंटे आपको पढ़ना है, टोटल 4 घंटे पढ़ना है। फिजिक्स और केमिस्ट्री, फिजिक्स को 1 घंटे लीजिए, केमिस्ट्री को 1 घंटे लीजिए, टोटल कितने हुए, टोटल 2 घंटे हुए जी। और हिंदी को आधे घंटे लीजिए और इंग्लिश को आधे घंटे लीजिए, आधे आधे घंटा कितना हुआ, 1 घंटा हुआ। और मैथ को या बायो लिए तो बायो को इसको प्लस 1 घंटे ले लिए, 1 आवर्स लीजिए, टोटल 4 आवर्स आपको क्या करना है, स्टडी करना है। आपका रिजल्ट एकदम बेहतर होगा। आपको कितना पढ़ना है, सिर्फ 4 घंटे, सिर्फ 4 घंटे, सिर्फ चार घंटे पढ़ना है। फिजिक्स और केमिस्ट्री एक एक घंटे पढ़ना है तो दो घंटे ये हो गया, आधे आधे घंटे इसको करना है तो एक घंटे ये हो गया, दो एक तीन घंटे हो गया। और मैथ या बायो लिए तो इस पर एक घंटे फोकस करना है, तो चार घंटे में आप एकदम ज़बरदस्त तैयारी करेंगे, एकदम खतरनाक वाला। देखिए टोटल चार घंटे क्या करना है, स्मार्ट स्टडी करना है। बच्चे पढ़ना नहीं है, बातों को समझना है। क्या करना है, स्मार्ट स्टडी करना है। और आप स्मार्ट स्टडी का मतलब जानते ही है क्या होता है। स्मार्ट स्टडी करते हैं, करना है, पूरे चार घंटे कंटिन्यू स्मार्ट स्टडी करना है, तब जाकर आपका रिजल्ट क्या होगा, तब जाकर आपका रिजल्ट 80 प्लस, 85 प्लस, 90 प्लस आप ला सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में अवश्य बताइएगा, आपका कमेंट का मुझे इंतजार रहेगा कि मैं जो मेहनत किया हूँ उसका रिजल्ट कितना मिलना चाहिए। तो चलिए फिर से मिलेंगे अगले नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।